भूमाफिया चीन नहीं सुधरा, विस्तारवाद नीति वाला चीन चाहता है भारत से टकराना। जी हां, पिछले दो सालों से लगातार भारत चीन के टकराव की खबरें सामने आती रही हैं और अभी कुछ दिनों पहले ही अरुणाचल प्रदेश में वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी LAC पर भारत के जाबाज सैनिकों ने चीन के घुसपैठिया सैनिकों को पीछे ढकेल दिया। उस वक्त वहां चीनी सैन्य गश्ती दल और भारतीय सैनिक घंटों एक दूसरे के खिलाफ आमने सामने खड़े रहे थे और अब चीन ने क्यों घुसपैठ किया अरुणाचल में, इसकी वजह सामने आ गई है। दरअसल सूत्रों ने बताया है कि इस विवाद की प्रमुख वजह चीनी सेना का सत्रह हजार फीट ऊंची चोटी पर स्थित पोस्ट को कब्जा करना था और यही वजह है कि सीमा के दोनों तरफ तनाव एक बार फिर से चरम पर आ गया था। वैसे इसमें कोई दो राय नहीं है कि सामरिक महत्व की दृष्टि से इस चोटी का इसलिए खास महत्व है क्योंकि ये वो चोटी है जहां से दुश्मनों की हर गतिविधि, हर चाल, हर हरकत पर पूरी नजर बनाई रखी जा सकती है। चीन की करतूतें ऐसी हैं कि उसे अपने देश का विस्तार करना है और इसी वजह से हाल के तनाव के दौरान जब pla ने तवांग से पैंतीस किलोमीटर उत्तर पूर्व में घुसने का प्रयास किया तो उस बीच यूं हुआ कि pla का गश्ती दल भारतीय सेना की चोटी के सबसे ऊपर तक पहुंचने वाले रास्तों में से एक के करीब आ गए। लेकिन हुआ वही जिसके लिए भारतीय सेना जानी जाती है। भारतीय सेना ने कुछ मिनटों में pla की इस कायराना हरकत को विफल कर दिया। भारतीय सेना ने pla के खिलाफ अपनी पोजीशन को मजबूत करने के लिए पूर्वी क्षेत्र में दुर्जेय हथियार प्रणालियों को तैनात किया है, जिनमें M triple seven ultra light howitzer शामिल है, जिन्हें C H four seven F Chinook हेलीकॉप्टरों और one five five मिमी F H seventy seven B O two का उपयोग करके चुनौतीपूर्ण पहाड़ी इलाकों में तेजी से तैनात किया जा सकता है। तो वहीं सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे ने चीन को सीधी चेतावनी देते हुए कहा था कि अगर जरूरत पड़ी तो सेना दो मोर्चों पर युद्ध के लिए तैयार है। भारतीय सेना खुद को एक संख्या बल में बड़ी सेना से तकनीकी रूप से सशक्त सेना में परिवर्तित करने का काम तेजी से कर रही है, ताकि विरोधियों पर नजर रखी जाए और उसके अनुसार इसकी समीक्षा की जाए कि खतरे किस प्रकार के हो सकते हैं। खैर, चीन जैसे साजिशकर्ता देश को यह समझ लेना चाहिए कि भारत के खिलाफ चाहे वो कितनी भी साजिश कर ले, भारत के पास उसकी हर साजिश की काट है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.